नबस्कार दोस्तों, आज हम फसलो में जिंक और अनेक सुक्ष्म और स्थूल पोसक तत्वों, माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रियंट के बारे में बात करेंगे जिंक का महत्व फसलो में उतना ही है जितना हमारे खाने में नमक का मतलब जिंक एक ऐसा तत्व है जिसका फसलों में इस्तमाल जितना कम होता है उतना ज़्यादा ज़रूरी भी है जिंक फसलों में प्रोटीन का संचलेशन करता है, कार्वो हाइडरेट का उपार्चय करता है और एंजाइम को एक्टिवेट करने में भी जिंक का महत्तपून योगदान होता है मतलब अगर कहा जाए तो जिंक का काम बीच के अनकुरण से लेकर फसल के पकने तक चलता है जिंक के अलावा फसलों को एक संदुलित मात्रा में मैगनीशियम, सलफर, आइरन, मैगनीज, कॉपर, बुराउन, मालेबडिलम, आदी, अन्य सुक्ष्म और इस्थुल तत्पोसों तत्वों की भी आवस्सकता होती है ये सारे सुक्ष्म और इस्थुल पोसकत्त एक नियमित मात्रा में एक साथ मिलकर फसल को दिंदूनी और रात चौगनी बड़वार देते हैं, जिससे किसानों को मिलती है स्वस्त फसल और भरपूर उत्पादन इंडोगल क्रॉप साइंस लिमिटेड आपके लिए लाए हैं जिंक सुपर गोल्ड जिसमें ये सारे सुक्ष्म और इस्थुल पोसकत्त्त एक नियमित अनुपात में मिलाए गए हैं जो आपकी फसलों को स्वस्त बनाते हैं और बीमारियों से लड़ने की सक्ती भी प्रद हैं जो पौधों में मेटाबोलिक एक्टिविटी को बनाए रखने में सहायता करता है तो आज ही अपने नजदीकी विक्रेता से इंडोगल्व का जिंक सुपर गोल्ड ले आईए और अपनी सभी फसलों में इसका इस्तमाल कीजिए और फसलों को स्वस्त बनाईए इसका इ करने की सिफारिस की जाती है इंडोगल्व का जिंक सुपर गोल्ड फसलों के लिए एक वर्दान है जो देता है स्वस्त फसल और भरपूर मुनाफ़ा दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे शेयर करें लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बैल आइकॉन दबाना ना भूलें जिससे हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंशती रहे जल्द ही मिलेंगे एक और इंट्रस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार